जितने भी अभ्यर्थी इस बार एग्जाम देने वाले क्लास ट्वेल्व वालों के लिए दो फरवरी को आप सभी का मैथमेटिक्स का एग्जाम है। यहाँ पे यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन मैं लेकर आ रहा हूँ ये सारे के सारे viral type question previous years के model set previous years question paper पर आधारित है बिहार बोर्ड के द्वारा जारी ऑफिशियल पे। और ये वीडियोस काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ और यहाँ से लगातार आप सभी के एग्जाम्स में हूबहू डाटा पूछ दिया जाता है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना। इस वीडियो की मदद से आप लोग को 10 से 20 प्रश्न आसानी से देखने को मिलेंगे यहाँ से हूबहू या फिर सेम पैटर्न पे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। गणित है, बस थोड़ा सा डाटा आप लोग को चेंज कर सकता है, ठीक है। टोटल पूर्णांक करेंगे सौ मार्क्स का, टोटल ऑब्जेक्टिव दिए जाएंगे सौ, इसमें से आपको पचास का ही जवाब देना। ये सारे पैटर्न आप सभी को पता ही होगा। तो चलिए हम लोग एक एक प्रश्न को देखते हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखना। एक एक प्रश्न मैं आपको बता रहा हूँ फिर से हूबहू आपको देखने को मिल जाएंगे, लास्ट तक जरूर देखना। जितने भी वीडियोज आने वाले हैं इस चैनल की ओर से, इसी तरीके के कई सारे वीडियोज आपको मैं देने वाला हूँ, ठीक है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, एक एक प्रश्न आप सभी के एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से पूछे जाएंगे। वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब करके शेयर जरूर कर देना। चलिए हम लोग पहला प्रश्न को बढ़ रहे हैं, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना सारे, ठीक।
टेन इनवर्स, ठीक है ना, tan inverse one by seven बराबर पाई बाई फोर, ये इसके बराबर हम लोग को ये पाई बाई फोर के इक्वल टू यहाँ पे क्या करना है, इसको सिद्ध करना है, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं दोस्तों, इसको देखो किस तरीके से सोल्व करना है, ये आप लोग को शॉर्ट टाइप क्वेश्चन में पूछे जाते रहे हैं। तो हम लोग इसका एक फार्मूला जानते हैं दोस्तों कि टू टेन इनवर्स क्या जानते हैं, देखो यहाँ से लिख देता हूँ मैं, टू टेन इनवर्स यहाँ पे एक्स वाला फार्मूला है दोस्तों। टू टेन इनवर्स एक्स वाला जो फार्मूला है वो आपको टेन इनवर्स वाला में देखो क्या लिखा गया, tan inverse two x upon यहाँ पे वन माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है। ये आपका क्या है, एक फार्मूला है, ठीक है। इसी पे हम लोग क्या करेंगे, इस पे मान जो है पुट करेंगे। अब एक्स के जगह पे यहाँ यहाँ पे क्या है, वन बाई थ्री है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखो two tan inverse one by three को हम लोग लिख सकते हैं क्या, टेन इनवर्स, ठीक है, मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ, टेन इनवर्स टू गुने वन बाई थ्री बट्टा में आपका वन माइनस वन बटा थ्री का स्क्वायर, ठीक है। इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं। फिर आपका है प्लस यहाँ पे tan inverse one by seven, ठीक है ना। मैं आर एच एस को अभी नहीं लिख रहा हूँ, ये एल एच एस वाले पार्ट को यहाँ पे सॉल्व कर रहा हूँ। देखो किस तरीके से आपको बनाने हैं दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखिएगा, मैं आप लोग को डिटेल में बताते चलूँगा ताकि इस तरीके के प्रश्न और भी कई पूछे जाएंगे तो आप आसानी से बना पाओ। देखो इसको अगर हल करेंगे हम लोग तो टेन इनवर्स यहाँ पे टू बाई थ्री आ जाएगा। उसके बाद आप लोग को देखो टू बाई थ्री <clears throat> यहाँ पे आपका एक बटा नौ हो जाएगा, तो नौ में से एक या आठ, तो आठ बटा यहाँ पे नौ, ठीक है। मैं डायरेक्ट लिख दिया हूँ यहाँ पे कैलकुलेशन करके, टेन इनवर्स ये आपका वन बाय सेवन है, ठीक है। इसको हल करोगे दोस्तों तो ये आपका नौ जो है ऊपर चला जाएगा। देखो टेन इनवर्स ये हो जाएगा आपका टू गुने नाइन बट्टा में थ्री गुने एट, ठीक है। ये हो जाएगा आपका tan inverse one, tan inverse one by seven, ये आपका हो जाएगा तीन तिया नौ और दो चौके आठ, ठीक है। तो ये हो गया, देखो आपका क्या हो गया, टेन इनवर्स हो गया और यहाँ पे तीन बटा ये चार हो गया, ठीक है। अब प्लस आपका ये हो गया tan inverse one by seven.
Tan inverse one by seven. अब देखो ये जो फार्मूला हो गया वो tan inverse x plus tan inverse y वाला फार्मूला हम लोग एक जानते हैं। टेन इनवर्स एक्स और टेन इनवर्स वाई वाला जो फार्मूला होता है मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, देखो tan inverse x plus tan inverse y वाला फार्मूला आप हम लोग जानते हैं, टेन इनवर्स, ठीक है, एक्स प्लस वाई बटा में होता है वन माइनस एक्स वाई, ठीक है, वन माइनस एक्स वाई। अब इसी पे हम लोग क्या करेंगे, इसके मान पुट कर देंगे, एक्स के जगह पे तीन बटा चार है, वाई के जगह पे एक बटा सात है। मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ tan inverse x plus y, तो तीन बटा चार प्लस एक बटा सात बटा में वन माइनस आपको तीन बटा चार गुने एक बटा सात। इसको अगर कैलकुलेशन करोगे दोस्तों आप लोग, ठीक है ना, तो ये कैलकुलेशन करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे आ जाएगा tan inverse tan inverse one के बराबर आ जाएगा, ठीक है। और वन का हम लोग जानते हैं क्या होता है, टेन पाई बाई फोर होता है, मतलब टेन पैंतालीस डिग्री का मान होता है। तो यहाँ से टेन से टेन चला जाएगा दोस्तों, तो बचेगा क्या आप लोगों को पाई बाई फोर का मान बचेगा, जो आपका आर एच एस पे यहाँ पे प्रूव हो जाता है। देखिए ये जो मैंने आप लोग को यहाँ पे दिया हूँ दोस्तों, इसको आप लोग क्या करो, सोल्व करो, ठीक है ना। ये जो दिया हूँ मैं यहाँ पे, इसका जो वैल्यू होगा वो एक के बराबर आ जाएगा, ठीक है, कैलकुलेशन करने के बाद इस इसका, ठीक है ना, इतना का, ठीक है, इतना का जो है क्या आ जाएगा दोस्तों आपका एक के बराबर हो जाएगी, ठीक है। इस तरीके आप लोग प्रश्न जब भी पूछे जाएंगे आपको इसी तरीके से बनाने हैं। और एक बार फिर से मैं बता दूं, जितने भी प्रश्न आप लोगों के एग्जाम में पूछे जाएंगे वो सारे के सारे आप लोगों को फार्मूला बेस्ड होते हैं। दो नंबर वाले क्वेश्चन, शॉर्ट टाइप क्वेश्चन, थोड़ा सा भी आप लोगों को अगर फार्मूला पता है तो आप आसानी से बना पाओगे। चलिए सेकेंड नंबर प्रश्न देखते हैं। यहाँ पे कहा गया है, देखो दोस्तों सेकेंड नंबर प्रश्न है कि tan inverse x minus sec inverse x बराबर sine inverse one by x minus tan inverse one by x आप लोग को यहाँ पे प्रूफ करना है। देखिए जब भी प्रूफ वाले प्रश्न पूछे जाएंगे अधिकतर दोस्तों वो आप लोगों को इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री से ही देखने को मिलेंगे और डिटर्मिनेंट मैट्रिक्स से देखने को मिलेंगे, ठीक है, खास करके डिटर्मिनेंट से। तो चलिए इस प्रश्न को हम लोग सोल्व करते हैं दोस्तों। कहा गया है आपका टेन इनवर्स एक्स, क्या क्वेश्चन है देखो, टेन इनवर्स एक्स है माइनस यहाँ पे है सेक इनवर्स एक्स, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं दोस्तों एक फार्मूला यहाँ से कि टेन इनवर्स एक्स प्लस आपका होता है कॉट इनवर्स एक्स बराबर होता है कितना बताओ, पाई बाई टू होता है। एक और फार्मूला जानते हैं हम लोग दोस्तों यहाँ से, sec inverse x plus cosec inverse x बराबर आपको पाई बाई टू, ठीक है। तो हम लोग को टेन इनवर्स एक्स है तो यहाँ से अगर पाई पाई बाई टू रहने देते हैं, इसको इस साइड लेकर जाएंगे तो बचेगा क्या बताओ, ये बचेगा आपका पाई बाई टू माइनस बचेगा ये कॉट इनवर्स एक्स, यही ना बचेगा। फिर माइनस है यहाँ पे दोस्तों, ये अगर सेक इनवर्स एक्स को छोड़ देंगे और इसको इस साइड लेकर जाएंगे तो क्या बचेगा, ये पाई बाई टू माइनस आपको ये बचेगा कॉसेक इनवर्स एक्स, ठीक है।
और बराबर बल जो लिखा गया उसको हम लोग अभी रहने देते हैं। अब इसको अगर हल करोगे दोस्तों तो ये बचेगा पाई बाय टू माइनस आपको cot inverse x minus pi by two plus, देखो माइनस माइनस यहाँ पे कित क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस यहाँ पे हो जाएगी, तो प्लस यहाँ पे हो जाएगा ये कॉसेक इनवर्स एक्स। तो देखो पाई बाय टू से पाई बाय टू गया तो बचा क्या हम लोगों के पास कॉसेक इनवर्स एक्स और माइनस बचा कॉट इनवर्स एक्स। तो देखिए एक और फार्मूला हम लोग जानते हैं दोस्तों यहाँ से कि अगर हम लोग को साइन इनवर्स एक्स, देखो अगर अगर ये रहा, देखो अगर आप लोग को यहाँ पे कॉसेक इनवर्स एक्स अगर दिया रहे ना, कॉसेक इनवर्स एक्स, तो ये हो जाता है आपका दोस्तों, देखो कॉसेक इनवर्स एक्स बराबर होता है आपका sine inverse one by x, ठीक है। उसी तरीके से कॉट इनवर्स एक्स बराबर होता है आपका टेन इनवर्स वन बटा एक्स, समझ में आ रही है, उल्टा में हो जाता है वन बटा एक्स। तो इसी को हम लोग लिख सकते हैं कॉसेक इनवर्स को यहाँ से sine inverse one by x, फिर माइनस आपको कॉट इनवर्स एक्स के जगह पर लिख सकते हैं हम लोग tan inverse one by x. तो ये देखो ये जो टर्म यहाँ पे लिखा हूँ मैंने, ये आर एच एस के इक्वल टू आ रहा है कि नहीं, तो बिल्कुल आ रहा है। देखो यही हम लोग को यहाँ पे प्रूफ करना था, तो यहाँ पे प्रूफ हो चुका है, ठीक है। इस तरीके के प्रश्न आप सभी के एग्जाम्स में कई बार पूछे जा चुके हैं, तो आप आसानी से एक इसको बना लेना और इसी तरीके से आपको बनाओगे। देखो जो भी आप लोग को बना रहे हो, जो भी फार्मूला यूज हो रहा है, तो आप उसको कोस्ट में लिख के साइड में लिख लिख दिया करो कि ये यूज हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, समझ में आ रहे हैं। तब आपको दो में दो मार्क्स मिल जाएंगे, फुल में फुल मार्क्स। चलिए अगर किसी को दिक्कत होती है तो जरूर कमेंट्स करके बताना। थर्ड नंबर प्रश्न देखते हैं दोस्तों, इसका मान निकालना है। तो ये मैंने आप लोग कई बार बताया है दोस्तों, जब भी इस तरीके के प्रश्न आप लोगों से पूछे जाते हैं, ठीक है ना, तो आप यहाँ से प्लस करो, माइनस करो, फिर प्लस करो, ठीक है। तो देखो यहाँ पे प्लस अगर सेवन लेते हो तो इसको ढकना है ऊपर वाले को और रो को कॉलम को ढकना है सेम वाला को, तो ये हो जाएगा उन्नीस, बचेगा उन्नीस तीस, उन्नीस तेईस, और ये बचेगा इकतीस और सैंतीस, ठीक है। फिर माइनस आपको यहाँ पे सत्रह लेना है, उसके बाद बचेगा क्या, ढकोगे तो बचेगा ग्यारह तेरह, और ये नीचे वाला बचेगा इकतीस और सैंतीस। फिर हम लोग को प्लस उनतीस लेके ढकेंगे तो बचेगा ऊपर और बीच वाला, तो ग्यारह तेरह बचेगा, उसके बाद उन्नीस और तेईस बचेगा। इसको कैलकुलेशन कर दो दोस्तों, आसानी से आप लोगों को मिल जाएगा आंसर। देखो थोड़ा सा ये कैलकुलेशन तो है, ठीक है, क्या है कैलकुलेशन तो है। इसको जब दो मार्क्स वाले क्वेश्चंस में आप लोगों को शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस और लॉन्ग टाइम में पूछा जाता है तो आपको थोड़ा सा तो मेहनत और गुणनफल जो है वो करना पड़ेगा, ठीक है। तो देखो इसको अगर हल करोगे दोस्तों ये हो जाएगा आपका माइनस सत्तर प्लस आपको चार सौ अठारह आएगा और ये माइनस तीन सौ बारह आएगा, ठीक है। इससे अगर हल करोगे तो ये आएगा माइनस सत्तर, इससे अगर हल करोगे तो ये होगा चार सौ अठारह, और इसको अगर हल करोगे तो ये आ जाएगा आपका कितना, माइनस तीन सौ बारह, ठीक है। देखो इसको अगर घटाओगे तो सत्तर और तीन सौ बारह को ये हो जाता है आपका चार सौ अठारह, कितना तीन सौ बेरासी हो जाता है, कितना हो जाता है माइनस तीन सौ बेरासी, और ये प्लस आपको चार सौ अठारह, और इसको घटाओगे तो ये हो जाएगा आपका छत्तीस, तो यही हो गया छत्तीस आंसर, ठीक है। इसका क्या हो गया छत्तीस।
उत्तर, ठीक है। इस तरीके के प्रश्न आपको इसी तरीके से बनाने हैं, थोड़ा सा कैलकुलेशन है, आप कैलकुलेशन कर लेना, इतना ही आंसर आएगा। चलिए फोर्थ नंबर देख लेते हैं, इसको सिद्ध करना है। अब देखो इस तरीके के प्रश्न को सिद्ध कैसे किया जाता है। हम लोग जानते हैं दोस्तों कि डिटर्मिनेंट में अगर कोई दिया गया है रो और कॉलम, दो रो और या फिर दो कॉलम को अगर हम लोग सेम कर देते हैं, मान लो कि ये है, ठीक है, और ये ए बी और सी है, तो इस डिटर्मिनेंट का जो वैल्यू होगा ओवरऑल वो जीरो के बराबर हो जाएगी, ठीक है। मतलब हम लोग को दो यहाँ पे टर्म को सेम करना है। तो यहाँ पे देखो क्या कहा गया है, प्रूफ करना है हम लोगों को जीरो के इक्वल टू, तो दिया गया यहाँ पे वन वन वन, फिर आपको दिया गया है आपको one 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 A B C और B plus C, C plus A और ए प्लस बी यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे सी टू में जो है, हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे सी टू में सी थ्री को जोड़ देंगे, ठीक है। यहाँ पे देखो, या फिर सी थ्री में सी टू को जोड़ दो। मान लो तो सी टू में अगर हम लोग C two plus C three को अगर जोड़ते हैं तो देखो ये क्या होता है आपका एक एक एक, फिर ए और सी थ्री को जोड़ेंगे हम लोग तो बचेगा A plus B plus C हो जाएगा। यहाँ पे सी टू में यहाँ पे सी थ्री को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा B plus C plus A और ये हो जाएगा आपका C plus A plus B, ठीक है, यही ना है। और ये बचेगा आपका B plus C, C plus A और ये ए प्लस बी, ठीक है। अब देखो दोस्तों आपको यहाँ से क्या करना है, ये जो A plus B plus C जो है तीनों में देखो ये ए बी सी है यहाँ पे, ए बी सी है यहाँ पे, ए बी सी यहाँ पे है, तो ये ए बी सी तीनों में है, तो हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे कॉमन ले लेंगे। इसको क्या करेंगे हम लोग A plus B plus C जो है यहाँ पे कॉमन हम लोग ले सकते हैं, ठीक है। इसको तो ये बचेगा वन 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 और बचेगा A B A plus B plus C हम लोगों ने ले लिया, तो यहाँ पे वन वन और वन बचेगा, ये बचेगा सिर्फ one plus B plus C, C plus A, A plus B. देखो जब भी कॉमन लिया जाता है तो तीनों में सेम टर्म आप लोग को रो से या फिर कॉलम से लिया जाता है, ठीक है, सेम अगर तीनों में रहता है तब, समझ में आ रही है ना। अब देखो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे सी वन बराबर यहाँ पे सी टू हो रहा है, इसलिए यहाँ पे इस डिटर्मिनेंट का जो वैल्यू होगा दोस्तों वो कितने के बराबर होगा, जीरो के बराबर होगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग प्रूफ यहाँ पे लिख देना, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग फिफ्थ नंबर। अब कहा गया है कि पाँच नंबर में यदि ए का मान इतना दिया गया है तो ए स्क्वायर का मान गया। ये मैट्रिक्स का क्वेश्चन है दोस्तों और गुणनफल वाला है। देखो इस तरीके का प्रश्न मैंने आप लोगों को कई बार बता रखा है। ए का मान यहाँ पे दिया गया है one minus one minus one और वन। जैसे यहाँ पे ए स्क्वायर हम लोगों को पूछा गया था, ठीक है, तो ए इंटू ए, ठीक है, इसका मतलब हम लोगों को दो बार मल्टीप्लाई करना होगा इसको, one minus one minus one one, ठीक है, फिर इंटू में है one minus one minus one और वन। हम लोग जानते हैं दोस्तों इसको मल्टीप्लाई करते हैं रो को कॉलम के साथ और कॉलम को रो के साथ, ठीक है। तो देखो जब भी हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे जब भी दोस्तों हम लोग को यहाँ पे मल्टीप्लाई करना रहेगा तो हम लोग क्या करेंगे, इसको जो है इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, और इसको जो है इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे। समझ में आ रही है ना, रो को कॉलम के साथ और कॉलम को रो के साथ। तो चलिए हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं दोस्तों। अब देखिए यहाँ पे वन है तो यहाँ पे वन इंटू वन तो वन हो जाएगा। फिर आपको क्या है बताओ, यहाँ पे प्लस हम लोग देंगे, फिर उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे माइनस वन है और कॉलम में भी आपको माइनस वन है, ठीक है। फिर उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे माइनस वन इंटू वन, फिर आपको यहाँ पे plus one into minus one, ठीक है। इसी तरीके से आपको यहाँ पे बचेगा क्या, देखो वन इंटू माइनस वन, फिर आपको यहाँ पे plus minus one into one, आपको मल्टीप्लाई करना है दोस्तों रो को कॉलम के साथ और कॉलम को रो के साथ, ये बचा, ठीक है। अब देखो इसको मल्टी गुणनफल करोगे, थोड़ा सा कैलकुलेशन करोगे तो ये वन प्लस और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ दोस्तों यहाँ पे टू, ठीक है, और ये हो जाएगा आपका माइनस टू, और ये हो जाएगा आपका माइनस टू और ये टू, ठीक है। अब देखो यहाँ पे दोस्तों क्या निकला हम लोगों से, फाइंड ए स्क्वायर का वैल्यू जो आ जाएगा, ये आ गया आपका इतना, कितना आ गया two minus two minus two और टू, समझ में आ रही है बात। तो इतना हम लोगों से क्या हो गया, ये आंसर हो गया, ये क्या हो गया, आंसर हो गया, ठीक है, ए स्क्वायर का वैल्यू। तो इस तरीके के प्रश्न आप लोगों से पूछे जा सकते हैं और कभी-कभी आप लोगों को ए क्यूब का भी मान पूछा जा सकता है, तो तीन बार मल्टीप्लाई कर देंगे भाई, ठीक है। जब भी ए क्यूब पूछा जाएगा तो तीन बार मल्टीप्लाई करना है, समझ में आ रही है ना। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, सिक्स नंबर। अब देखिए यहाँ पे पूछा गया कि मान निकालना है दोस्तों, मान कैसे निकालेंगे। देखो देखो ये इंटीग्रेशन का है दोस्तों और इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स है, तो इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको हम लोग अलग अलग कर देंगे, ठीक है। तो आई का मान हम लोग यहाँ पे इंटीग्रेशन रखेंगे, ये हो जाएगा आपका tan square x into d x, मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ, ठीक है, into x d x plus आपको ये हो जाएगा integration cot square x into d x, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं दोस्तों एक फार्मूला यहाँ से कि टेन स्क्वायर एक्स जो होता है, टेन स्क्वायर एक्स जो होता है दोस्तों, ये आपका सेक स्क्वायर एक्स माइनस, देखो टेन स्क्वायर थीटा जो होता है दोस्तों वो आपको sec square theta minus one के बराबर होता है। ये सिंपल ट्रिग्नोमेट्री का फार्मूला है। और ये आपको कॉट स्क्वायर थीटा जो होता है ये आपका होता है cosec square theta minus one, ठीक है। तो इसी वाले पे हम लोग को यहाँ पे मान पुट करना है। अब देखो यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, सेक टेन स्क्वायर एक्स को हम लोग लिख सकते हैं यहाँ पे sec square x minus one into d x, फिर प्लस यहाँ पे इंटीग्रेशन लगा के उसके बाद कॉट स्क्वायर एक्स को हम लोग लिख सकते हैं यहाँ से कॉसेक स्क्वायर एक्स Cosec square x minus one into d x. अब इसको थोड़ा सा आप लोग को कैलकुलेशन करना है, सेक स्क्वायर एक्स फिर माइनस डी एक्स, फिर आपको यहाँ से माइनस वन डी एक्स, ठीक है ना। फिर इसको बाई पार्ट्स हम लोग कर दिए यहाँ से, फिर इसको आप लोग को इंटीग्रेशन थोड़ा सा कैलकुलेशन है क्योंकि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है ना, आपको इस तरीके से आपको करना ही पड़ेगा, ठीक है ना, तभी आपको फुल मार्क्स जो है मिल पाएंगे। वन डी एक्स। अब हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, हम लोग अब देखो सबका आपको अलग अलग आ गया तो आप आसानी से आप इसका इंटीग्रेशन निकाल सकते हो। तो बताओ सेक स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या होता है, तो सेक स्क्वायर का होता है आपका टेन एक्स, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ यहाँ पे टेन एक्स, ठीक है। और बताओ वन का क्या होता है, वन का तो वन का सिर्फ और सिर्फ एक्स होती है, क्या होती है, एक्स के सापेक्ष में एक्स, तो माइनस एक्स, फिर प्लस देखो कॉसेक स्क्वायर का क्या होता है, कॉसेक स्क्वायर का होता है आपको माइनस कॉट एक्स, ठीक है। तो मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ यहाँ पे माइनस कॉट एक्स, और यहाँ पे देखो एक एक्स का एक्स, और या लास्ट में आपको प्लस सी लगा देना है, ठीक है। तो देखो दो जगह सेम वेरिएबल है यहाँ पे, तो इसको हम लिख सकते हैं इस तरीके से टेन एक्स माइनस यहाँ से कॉट ऊपर लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ यहाँ लिख देता हूँ इसको। देखो टेन एक्स माइनस आपको यहाँ पे बचेगा कॉट एक्स और ये minus two x plus c, यही हो, क्या हो गया आपका आंसर हो गया, ठीक है। सिंपल प्रश्न था दोस्तों, इस तरीके के प्रश्न आप लोगों से कई बार देखने को मिलेंगे, कई सारे छात्र यहाँ पे गलती कर देते हैं, इसी तरीके से आपको बनाने हैं, फुल मार्क्स मिलेंगे। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। कहा गया है e x sine x plus cos x into d x. देखो ये जो प्रश्न है ना, ये प्रश्न दोस्तों आपको फार्मूला बेस्ड है। क्या है, फार्मूला बेस्ड। देखो हम लोग जानते हैं एक फार्मूला दोस्तों यहाँ से, और ये बताओ साइन एक्स का यहाँ पे जो इंटीग्रेशन होता है क्या होता है बताओ, साइन एक्स का minus cos x minus cos x हो जाता है, और कॉस एक्स का क्या होता है यहाँ पे साइन एक्स हो जाता है, ठीक है। कॉस एक्स का क्या होता है, साइन एक्स हो जाती है। अब हम लोग देखो यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, देखो फ्रेंड्स आप लोग को यहाँ पे एक फार्मूला पता होगा कि अगर हम लोग इंटीग्रेशन ई के पावर एक्स यहाँ पे कोष्ठ में f x plus f dash x d x का जो हम लोग निकालते हैं इंटीग्रेशन दोस्तों, तो ये होता है e x function of x plus c, ठीक है। जब भी इस तरह के प्रश्न पूछ जाएंगे दोस्तों आपको इसी तरीके का फार्मूला लगाना है, और ई के पावर एक्स यहाँ पे सेम फार्मूला होता है, ठीक है। ये फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन ही है। अब हम लोग देखो यहाँ पे ई के पावर एक्स इसको मानते हैं ये एफ एक्स है दोस्तों, और ये आपका एफ डैश एक्स है, ठीक है। <clears throat> तो यहाँ पे देखो ई एक्स क्या आंसर आ रहा है यहाँ पे, e x f x plus c. देखो इस तरह का प्रश्न पूछने का मतलब ये दोस्तों आप लोग को ये फार्मूला जो यहाँ से यहाँ तक जो लिखा गया है ये आपको यहाँ से पता होना चाहिए, ठीक है ना। जैसे ये फार्मूला आप लोग लिख दोगे और यहाँ पे आंसर आप लोग लिख दोगे क्या आ रहा है, देखो अगर हम लोग यहाँ से कर देंगे ई के power x sine x plus आपको यहाँ से कॉस एक्स डी एक्स है, इसको मैं डायरेक्ट लिख दूँ यहाँ से ई के power x sine x ठीक है, और ये प्लस सी लिख दूँ तो आप, और ये फार्मूला साथ में लिख दिया तो आसानी से दोस्तों आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है ना। इस प्रश्न का पूछने का मतलब यह है कि आपको ये फार्मूला पता होना चाहिए। तो चलिए हम लोगों ने यहाँ पे इस फार्मूला से इस प्रश्न को यहाँ पे सोल्व किया हूँ। ई के पावर एक्स एफ एक्स का जो यहाँ पे साइन एक्स और फंक्शन ऑफ एक्स जो होता है उसका कॉस एक्स हो जाता है, ठीक है। इसका डिफ्रेंसिएशन यहाँ पे किया जाता है, समझ रहे हैं, ये फार्मूला ही है इंटीग्रेशन का। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। पूछा गया है कि इसको समाकलन करना है, cos cube cos cube x बट्टा में साइन स्क्वायर टू एक्स है, ठीक है। देखो इसको हल करेंगे हम लोग किस तरीके से, देखो ये भी फार्मूला बेस्ड ही है। सारे आप लोग को जितने भी प्रश्न पूछे जाते हैं शॉर्ट टाइप में वो सारे के सारे आप लोग क्या होते हैं, फार्मूला बेस्ड होते हैं। जैसे यहाँ से हम लोग क्या करना, देखो हम लोग एक फार्मूला जानते हैं कि साइन टू एक्स बराबर होता है आपका, देखो साइन टू एक्स बराबर होता है आपका two sine x into cos x, ठीक है। इसी वाले फार्मूला पे हम लोग को यहाँ पे बन जाएगा। देखो क्या करेंगे, इंटीग्रेशन लगाएंगे, कॉस क्यूब एक्स लिख देंगे यहाँ से, और नीचे में हम लोग साइन स्क्वायर टू एक्स को यहाँ पे देखो two sine x into cos x का यहाँ पे होल स्क्वायर कर देंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे साइन स्क्वायर टू एक्स जो है ये होल स्क्वायर है, ठीक है, इसका इंटू डी एक्स लगा देंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से देखो इसको फिर से हल करेंगे, कॉस क्यूब एक्स को हम लोग लिख सकते हैं क्या, कॉस एक्स, देखो इसको हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं ना, cos x into cos square x, ठीक है। मल्टीप्लाई करोगे तो कॉस क्यूब एक्स ही आएगा। आ देखो इसको अगर हल करोगे ना इसको, तो ये क्या आएगा, देखो यहाँ पे दो दूनी चार साइन स्क्वायर एक्स हो जाएगा और इंटू में यहाँ पे ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स। तो कॉस स्क्वायर एक्स से ये कॉस स्क्वायर एक्स आपका चला गया, क्या क्या चला गया, ठीक है, और इंटू डी एक्स आपको लगा देना है। देखो एक बटा चार जो यहाँ से एक कॉमन आ जाएगा, बचेगा क्या आपके पास, कॉस एक्स बट्टा में बचेगा ये साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है। तो यहाँ से साइन एक्स इंटू इसको हम लोग साइन एक्स लिख सकते हैं इंटू डी एक्स। इसको भी हल करोगे आप लोग, देखो इस तरीके से हम लोग हल करते जा रहे हैं। यहाँ पे वन बटा चार कॉस एक्स बटा साइन एक्स क्या होता है बताओ, कॉट एक्स होती है, और ये वन बटा साइन एक्स होता है कॉसेक एक्स इंटू आपको डी एक्स लगा देनी है। अब देखो यहाँ पे इसका जो इंटीग्रेशन होता है दोस्तों इतना टर्म का, इसका बता दो क्या होता है। देखो cot x into cosec x का होता है आपको माइनस कॉसेक एक्स, क्या होता है माइनस कॉसेक एक्स, इंटीग्रेशन होता है इसका, ठीक है ना। मैं डायरेक्ट लिख दूँ इंटीग्रेशन, ये हो जाएगा आपका वन बटा चार इंटू में माइनस कॉसेक एक्स प्लस आपको सी लगा देना है, ठीक है। इसी ये आपका आंसर हो गया। अब माइनस आपको आगे में भी लगा सकते हो, minus one by four into cosec x plus c, तो इसी तरीके से आपको इसका आंसर आ जाएगा। देखिए इस तरह के प्रश्न आप लोगों को टोटल तीस रहेंगे, जिसमें से सिर्फ और सिर्फ आपको पंद्रह का जवाब देना रहेगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप लोग को बनाने रहेंगे। तो चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं। इस तरीके के प्रश्न जितने भी मैंने आप लोग को यहाँ बताए हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चन यहाँ से आप लोग को सीधे देखने को मिलेंगे आप सभी के एग्जाम्स में, ठीक है ना। और ये पैटर्न आप लोगों को पता होगा। कहा गया है कि x का मान ज्ञात करें जबकि निम्नलिखित सदिश जो है परस्पर लंब हो। देखिए जब भी लंब की बात हो दोस्तों और पूछा जाए यहाँ पे कि x का मान ज्ञात करना है और लंब होने के लिए, तो मान लेते हैं दोस्तों इसका वैल्यू ये a है, a vector बराबर मान लेते हैं x i vector minus three j vector, ठीक है। और b vector बराबर मान लेते हैं कि minus x i vector plus आपका एक्स जे वेक्टर प्लस आपको टू के वेक्टर, ठीक है। ये थोड़ा सा कैलकुलेशन वाला सवाल है। और लंब होने के लिए जो शर्त है, देखो <coughs> लंब होने के लिए जो शर्त है दोस्तों वो होना चाहिए आपका ए डॉट बी वेक्टर बराबर जीरो होना चाहिए, ठीक है। ये जो ए और बी मैंने माना है ये आपका जीरो के बराबर होना चाहिए। तो चलिए हम लोग इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं यहाँ से। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे लिख देंगे। और एक और चीज़ हम लोग जानते हैं यहाँ पे दोस्तों कि I dot I का जो मान होता है वो वन के बराबर होता है और I dot J का मान जो होता है वो जीरो के बराबर हो जाता है, ठीक है। उसी तरीके से के डॉट के का मान one, J dot J dot J का भी मान वन होगा, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, आई से आई वाले को मल्टीप्लाई करेंगे। यहाँ पे देखो यहाँ पे एक्स और एक्स कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, और यहाँ पे माइनस है तो ये माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, और आई स्क्वायर का वैल्यू I और डॉट आई जो होगा वो वन के बराबर। मैं नहीं लिखता हूँ, सिर्फ ये माइनस एक्स स्क्वायर मैंने लिख दिया, ठीक है। फिर उसके बाद देखो जे से जे मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे देखो जे से जे जीरो, और बाकी मैंने जो यहाँ पे I dot J जो किया एक्स आई और एक्स जे को तो ये जीरो हो जाएगा, तो जीरो का मान जीरो ही रहेगा। फिर उसी तरीके से टू के और एक्स को जो मल्टीप्लाई करेंगे तो I dot के जीरो हो जाता है, तो आसानी से इसका भी मान जीरो आ जाएगा, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ हम लोग को आई से आई से मल्टी करना है, इसको इससे करना है, जे को जे से करना है और के को के को करना है। आंसर आप लोग यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। उसके बराबर जीरो कर देना है इसको हम लोग, क्योंकि लंब के लिए शर्त है ये। अब देखो यहाँ से थ्री से जे को, जे से जे को मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ से हो जाएगा आपका माइनस थ्री और ये हो जाएगा प्लस दस बराबर जीरो। अब ये देखो द्विघात समीकरण पे आ गया दोस्तों, ये हो जाएगा थ्री एक्स, क्योंकि यहाँ पे एक्स है ना, तो ये थ्री एक्स हो गया, तो ये हो जाएगा आपका देखो अब टेन माइनस दस एक्स स्क्वायर को हम लोग को माइनस थ्री एक्स में दो टर्म को इस तरीके से लिखना है ताकि माइनस दस एक्स स्क्वायर भी आ जाए और माइनस थ्री एक्स भी आ जाए। तो हम लोग लिख सकते हैं क्या, minus x square minus five x plus two x plus दस बराबर जीरो, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से एक्स कॉमन लेंगे दोस्तों, तो ये हो जाएगा माइनस एक्स, फिर आपको यहाँ पे माइनस फाइव, ठीक है। क्या हो जाएगा यहाँ पे माइनस फाइव, ठीक है ना। फिर प्लस यहाँ पे माइनस लेता हूँ कॉमन, माइनस यहाँ पे टू कॉमन लिया तो ये माइनस एक्स और ये माइनस पाँच, क्योंकि हम लोग का ये जो टर्म है ना ये दोनों इक्वल होना चाहिए, बराबर जीरो। तब हम लोग लिख सकते हैं यहाँ से क्या, एक्स माइनस टू का मान और ये माइनस एक्स माइनस पाँच का मान जीरो, तो एक्स माइनस दो और यहाँ पे एक्स का वैल्यू क्या आ जाएगा बताओ, माइनस पाँच। तो एक्स का मान दो और, और एक्स का मान क्या आया, माइनस पाँच आया, ठीक है। तो ये दोनों क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगी, ठीक है, या तो दो या फिर माइनस पाँच। लंब होने के लिए एक्स का वैल्यू इतना होना चाहिए। समझ में आया ना ये प्रश्न काफ़ी ईजी था, थोड़ा सा कैलकुलेशन था क्योंकि कैलकुलेशन रहेगा ही क्योंकि शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कहा गया है कि ये सदिश वेक्टर है, वेक्टर है दोस्तों। कहा गया है कि थ्री आई वेक्टर, मान लेते हैं ए है ये थ्री आई वेक्टर प्लस आपको है फोर, कितना है फोर जे वेक्टर है और ये माइनस सिक्स के वेक्टर है। इसके मापांक मतलब मॉडुलस निकालना है और डायरेक्शन कोसाइंस निकालना है। तो मॉडुलस निकालने के लिए हम लोग को क्या करना पड़ेगा, सिंपल है, मॉडुलस बराबर हम लोग को क्या करेंगे यहाँ पे मॉडुलस जो निकालेंगे दोस्तों सिंपल हम लोग इसको क्या रूट में डाल देंगे, ठीक है ना। इसका मतलब मॉड ए वेक्टर निकाल देंगे इस तरीके से, सभी का कॉफिशिएंट का स्क्वायर, तो तीन स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर प्लस माइनस सिक्स का, माइनस सिक्स का स्क्वायर करोगे तो प्लस में ही आएगा, तो मैं डायरेक्ट लिखता हूँ सिक्स का स्क्वायर। इसको अगर कैलकुलेशन करोगे थोड़ा सा तो ये हो जाएगा नाइन प्लस सोलह प्लस आपको थर्टी सिक्स, छः छः बारह, बारह ना इक्कीस, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका रूट अंडर में इकसठ, क्या हो जाएगा इकसठ। ये हो गया मॉडुलस। अब यहाँ पे दिक कोज्या निकालना है, मतलब आपको क्या निकालना है दोस्तों, डायरेक्शन कोसाइंस निकालना है। तो जो भी हम लोग यहाँ पे मॉडुलस आया ना और इसका जो कोफिशिएंट है एक्स का और वाई का या और ये जेड का यहाँ पे, उसका हम लोग क्या करेंगे कोफिशिएंट का रखेंगे और बाकी जो मॉडुलस आया उसको नीचे लिख देंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा दिक कोज्या चार बटा में रूट अंडर इकसठ और ये माइनस सिक्स बटा में रूट अंडर इकसठ। यही हो गया आपका क्या दिक कोज्या। सिंपल था प्रश्न दोस्तों, काफ़ी ईजी था। तो दोस्तों हम लोगों ने इस वीडियोज के माध्यम से टोटल दस क्वेश्चंस किए हैं आप सभी के लिए, ठीक है ना, मैथमेटिक्स शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस का, जो आप सभी के एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट थे। और इस तरीके के प्रश्न आप सभी के एग्जाम्स में कई बार देखने को मिलेंगे, सेम टू सेम हूबहू प्रश्न, ठीक है ना। तो वीडियो को लाइक कर लीजिए दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरीके से हम लोग नेक्स्ट पार्ट लेकर आएंगे, नोटिफिकेशन आपको मिल जाया करेगा। इसके बाद हम लोग लॉन्ग टाइप क्वेश्चंस करने भी वाले हैं दोस्तों, और आप लोगों को ऑब्जेक्टिव तो मिल ही रहा है, काफ़ी सारे क्वेश्चंस का प्रैक्टिस सेट आपको सभी सब्जेक्ट का मिल जाएगा यहाँ पे, ताकि आप आसानी से बोर्ड परीक्षा में काफ़ी सारे अंक जो है यहाँ से हासिल कर पाएंगे, ठीक है। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके आप लोग प्रैक्टिस सेट कर सकते हो, लाखों छात्र वहाँ से पढ़ रहे हैं। तो चलिए हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए तैयारी करते रहिए। बाय बाय सभी को, जय हिंद, जय भारत।